हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं जो आपको वॉर्कशायर वर्सेस यॉर्कशायर के बीच में यहां पर English T20 Blast से मैच नंबर सेकंड जो आपको आज रात को यहाँ पर ग्यारह बजे खेला जाता दिखने वाला है। इस मैच के बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे गाइस। एकदम अच्छे से पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है इस मैच के रिलेटेड, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं गाइस तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाकी वीडियो पसंद आए ला-, एक लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइज़ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम अपडेट आपको वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आप अपने टेलीग्राम में जाएँ, सिंपली सर्च करें at the rate S K eleven expert capital letter में। उसके बाद गाइज़ आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जिसमें ऑलरेडी अड़तीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हैं, तो आप ज्वाइन कर पाएंगे, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखें गाइज, आपके लिए यहाँ पर टू फिफ्टी का, ठीक है, टू हंड्रेड फिफ्टी का पेटीएम कैश गिव अवे भी है फ्री का। तो एक क्वेश्चन मैं सिंपल से आपसे पूछूंगा, उसका आपको आंसर देना है कमेंट सेक्शन में। उसके बाद अगर आपका आंसर सही होता है तो मे बी आप फ्री में फिफ्टी का पेटीएम कैश भी जीत सकते हैं। टोटल पाँच विनर्स मैं अनाउंस करूंगा, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। अब सबसे पहले वेन्यू से स्टार्ट करते हैं। तो ये मैच सेम ग्राउंड पर ही होने वाला है गाइस, जहाँ पर फर्स्ट मैच अभी खेला जा रहा है, ठीक है, it's it's western Birmingham में, ठीक है। बात करूँ पिच की तो फ्रेश विकेट ही आप एक्सपेक्ट करिए, जहाँ पर बैटर्स के लिए हेल्प रहेगा, साथ में फास्ट बॉलर भी स्टार्टिंग के ओवर में यहाँ पर गेम में आ सकते हैं, ठीक है। और अभी जो फर्स्ट मैच चल रहा है उसमें भी यही हुआ गाइस, स्टार्टिंग के चार से पाँच ओवर में फास्ट बॉलर को काफ़ी हेल्प मिला, ठीक है, और काफ़ी अच्छी बॉलिंग फास्ट बॉलर ने कराई, उनको स्विंग भी मिला। उसके बाद बैटर्स ने रन अभी अच्छे खासे वो कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, मेरे हिसाब से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में वो बैटर्स हैं और साथ में फास्ट बॉलर, इन दोनों पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले वॉर्कशायर टीम पर आते हैं, इनका प्रोबेबल इलेवन डिस्कस करते हैं गाइस। तो इनका फोर्टीन मेंबर का स्क्वाड अनाउंस हुआ है, जिसमें से मुझे ये इनका ग्यारह खेलता दिख रहा है। इनके लिए पॉल स्टर्लिंग के साथ जैकब बैथल ओपनिंग करते दिखेंगे, वन डाउन पर सैम हैन, टू डाउन पर एलेक्स टेबिस इनके कैप्टन और विकेट कीपर, टू डाउन पर क्रिस, यहाँ पर सॉरी थ्री डाउन पर क्रिस बेंजामिन, फोर डाउन पर डैन माउसली, फाइव डाउन पर क्रिस वोक्स, ठीक है। फिर बॉलर हैं Hasan Ali, Jack Lintott, Craig Miles और यहाँ पर डैनी ब्रिक्स, ठीक है। बेंच पर इनके पास रॉब येट्स हैं, एड बर्नर्ड हैं और हेनरी ब्रुक्स हैं। इनमें से अगर किसी प्लेयर का सबसे ज़्यादा चांस है खेलने का तो गाइज वो हेनरी ब्रुक्स का है, बाकी के मुझे नहीं लगता दोनों प्लेयर खेलने वाले हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं गाइज, यहाँ पर आप देख रहे हैं वॉर्कशायर के लास्ट सीजन के स्टैट्स मैक्सिमम प्लेयर के मैंने ऐड किए जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, कुछ प्लेयर का नहीं भी रहा था उनका भी मैंने ऐड कर दिया गाइज, और कुछ प्लेयर अवेलेबल नहीं है उनका मैंने रिमूव कर दिया, ठीक है। सबसे पहले रन्स में देखेंगे तो top run scorer Sam Hain थे, ठीक है, और ये हर सीजन टॉप रन स्कोरर लगभग रहते हैं वॉर्कशायर के, बहुत कंसिस्टेंट प्लेयर हैं। तेरह मैच में तीन सौ अट्ठासी रन इन्होंने किए थे, तैंतालीस के एवरेज और एक सौ इकसठ के स्ट्राइक रेट के साथ। बाकी बेंजामिन ने पंद्रह मैच में तीन सौ चौवन रन किए थे, उनचालीस के एवरेज और एक सौ के स्ट्राइक रेट के साथ। स्टर्लिंग तेरह मैच में तीन सौ तेरह, चौबीस के एवरेज और एक सौ पचहत्तर के स्ट्राइक रेट के साथ। एलेक्स डेविस पंद्रह मैच में दो सौ चौंतीस, सत्रह के एवरेज और एक सौ तीस के स्ट्राइक रेट के साथ। डैन माउसली पाँच मैच में एक सौ छियासठ, पचपन के एवरेज और एक सौ अठहत्तर के स्ट्राइक रेट के साथ। बहुत अच्छी इन्होंने फिनिशिंग की थी गाइस, मुझे याद है आ, जब ये टूर्नामेंट का लास्ट स्टेज था तब माउसली को मौका मिला था और बहुत अच्छे रहे थे। बाकी जैकब बैथल कुछ खास नहीं, आठ मैच में इक्यासी रन दस के एवरेज के साथ। विकेट्स में लिंटन टॉप विकेट टेकर पंद्रह मैच में बाईस विकेट के साथ, और ये लगभग अपने पूरे चार ओवर डाल रहे थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ब्रिक्स के पास चौदह मैच में अठारह विकेट, क्रैग क्रैग मिल्स चौदह मैच में सोलह विकेट और हेनरी ब्रुक्स के पास सात मैच में नौ विकेट, ठीक है। अब चलिए गाइज हम आगे बढ़ते हैं, दूसरी टीम पर आते हैं वर्कीशायर पर, उनका प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन डिस्कस करते हैं। तो उनका गाइज ये मुझे प्लेइंग इलेवन खेलता दिख रहा है। बेंच पर मेरे हिसाब से हिल और कोहन, जैफर कोहन रहने चाहिए और बाकी के ग्यारह प्लेयर खेलने चाहिए। थर्टीन मेंबर का ये स्क्वाड है गाइज, तो लगभग मुझे यही प्लेइंग इलेवन खेलता दिख रहा है। एक आध चेंज हो सकता है, मे बी जॉर्ज हिल खेल जाए और एक आध बॉलर बाहर जाए, बाकी जैफर चौहान के खेलने के नाक के बराबर चांसेस हैं, ठीक है। तो इनके लिए शान मसूद इनके कैप्टन ओपनिंग करेंगे, जो कि अपना क्लब चेंज करके इस साल आ रहे हैं, ठीक है। लास्ट सीजन ये डर्बी शायर के लिए खेले थे, इस सीजन यॉर्क शायर के लिए खेलेंगे, ठीक है। बाकी इनके साथ एडम लिथ ओपनिंग करेंगे, one down David Malan, two down पर जॉनी बेयरस्टो फाइनली इंजरी के बाद काफ़ी टाइम बाद आपको खेलते दिखेंगे, थ्री डाउन पर बिल will friend, four down पर जॉर्डन थॉमसन, फाइव डाउन पर जॉनी टैटरसल इनके wicket keeper, Matthew Rabbis six down पर। फिर यहाँ पर गाइस इनके तीन बॉल यहाँ पर बॉलर हैं डॉम बेस, बेन माइक और डोमिनिक लीच, ठीक है। बेंच पर देखेंगे तो इनके पास हिल और जैफर चौहान है, जिनके खेलने के मुझे बहुत कम चांसेस लग रहे हैं। अभी गाइज आप यॉर्कशायर का एक बार लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लीजिए। तो सबसे पहले रन्स में देखेंगे तो Shan Masood top run scorer थे, ठीक है। लास्ट सीजन यहाँ पर डर्बी शायर के लिए बहुत अच्छा खेले थे, चौदह मैच में इन्होंने पाँच सौ सैंतालीस रन किए थे, पैंतालीस के कमाल के एवरेज और एक सौ चालीस के स्ट्राइक रेट के साथ। बाकी एडम लिथ ये भी बहुत अच्छे रहे थे, सोलह मैच में पाँच सौ पच्चीस रन, पैंतीस के एवरेज और एक सौ सतहत्तर के स्ट्राइक रेट के साथ। डेविड मलान नौ मैच में दो सौ चौंतीस, उनतीस के एवरेज और एक सौ सैंतीस के स्ट्राइक रेट के साथ। थॉमसन पंद्रह मैच में एक सौ अड़तीस, बीस के एवरेज और एक सौ अड़तीस के स्ट्राइक रेट के साथ। Will friend आठ मैच में नब्बे, एक सौ तैंतालीस के स्ट्राइक रेट के साथ। टैटरसल सात मैच में साठ रन, एक सौ तीस के स्ट्राइक रेट के साथ। विकेट्स में थॉमसन पंद्रह मैच में सत्रह विकेटें, रैबिस यहाँ पर सोलह मैच में चौदह विकेटें, डोमिनिक बेस पंद्रह मैच में नौ विकेट और डोमिनिक लीच के पास तीन मैच में पाँच विकेट, ठीक है। तो ये गाइस जितना भी data, stats, playing eleven, pitch के बारे में हमें जानना था, सब कुछ हमने एकदम अच्छे से जान लिया है। अब चलिए गाइस यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं। अब चलिए गाइस सबसे पहले यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर आपको खेलते दिखेंगे जॉनी बेयरस्टो, ठीक है, टैटरसल, बेंजामिन, एलेक्स डेविस, ये चार प्लेयर खेलते दिखेंगे, बाकी नीचे से प्लेयर नहीं खेलेंगे। यहाँ पर अगर मैं सबसे अच्छे प्लेयर की बात करूँ तो वो no doubt Jonny Bairstow guys, लेकिन ये काफ़ी समय से नहीं खेले इंजरी की प्रॉब्लम के चलते। फिर भी गाइस इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, मैं इनको बैक करूंगा, सेफ जाऊंगा स्मॉल लीग में। टैटरसल को बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है।
और उसके अलावा एलेक्स डेविस अच्छे प्लेयर हैं, कैप्टन भी हैं टीम के। लास्ट सीजन उतना अच्छा नहीं रहा था लेकिन काफ़ी एक्सपीरियंस वाले प्लेयर हैं, आपके लिए डिफरेंशियल बन सकते हैं, ग्रैंड लीग टीम में ले सकते हैं। लेकिन जो मेन डिफरेंशियल बनेंगे गाइज वो है क्रिस बेंजामिन। बहुत हाईली टैलेंटेड प्लेयर हैं, यंग प्लेयर हैं, लास्ट सीजन बहुत अच्छा खेले थे, इवन हंड्रेड में भी ये अच्छा खेले थे। आपको पता ही होगा इंग्लैंड में एक और हंड्रेड बॉल्स का टूर्नामेंट होता है, वहाँ पर भी ये काफ़ी इंप्रेसिव थे, ठीक है। तो क्रिस बेंजामिन कमाल के गेम चेंजर बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा। आते हैं बैटर सेक्शन पर गाइस, जहां पर आपको एडम लिथ मिलेंगे ओपनिंग पर, लास्ट सीजन के टॉप रन स्कोरर में से एक रहे, आप इनको ले सकते हैं। पॉल स्टर्लिंग आयरलैंड के प्लेयर, मुझे बताने की जरूरत नहीं है कितने अच्छे हैं। डेविन मलान इंग्लैंड के यहाँ पर प्लेयर काफ़ी कंसिस्टेंट है, ठीक है, मैं इनको सबसे पहले लूँगा, ठीक है। नेक्स्ट मैं लूँगा सैम हेन को, जो कि एक और ऐसे कंसिस्टेंट प्लेयर है जो कि हर सीजन बहुत अच्छा खेलते हैं, तो इन दोनों को मैं सबसे पहले लूँगा क्योंकि दोनों की कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। बाकी नीचे से आएंगे गाइस तो डैन माउसली लास्ट सीजन बहुत इंप्रेसिव रहे थे, बहुत कमाल की इन्होंने फिनिशिंग की थी, ग्रैंड लीग में मस्ट ट्राई है आपके लिए, ठीक है। फिर आते हैं Shan Masood, game changer pick, last season बहुत अच्छे रहे थे ओपनिंग पर आकर और ये भी कंसिस्टेंट प्लेयर में से एक है गाइस, जल्दी विकेट देना पसंद नहीं करते, तो मैं इनको भी टीम में लेके जाऊंगा। बाकी नीचे से देखेंगे तो आर आर एट्स हैं स्क्वाड में, रॉबर्ट एट्स, लेकिन मुझे खेलने के कम चांस लग रहे हैं। जैकब बेथल अच्छे यंग टैलेंटेड प्लेयर हैं, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप भी यहाँ पर रिसेंट वाला खेले थे इंग्लैंड के लिए, बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए जाने जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इनसे बॉलिंग कम करवाई जाती है, मेनली ओडीआई और डोमेस्टिक ओडीडी और यहाँ पर फर्स्ट क्लासेस मैचेस में ज़्यादा करते हैं, यहाँ पर कम करते हैं, ठीक है, इसलिए मैं अभी ध्यान नहीं दे रहा हूँ। वैसे ओपनिंग पर है, टैलेंटेड प्लेयर हैं, आप ग्रैंड लीग टीम में कुछ टीम में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी नीचे से मैं उतना प्लेयर किसी पर आपको ध्यान देने को नहीं कहूँगा, ठीक है। यहाँ पर गाइज माउसली को आपको ग्रैंड लीग में मस्ट ट्राई करना है। बाकी यहाँ पर स्मॉल लीग में लिथ और पॉल स्टर्लिंग दोनों सेफ हैं, आप चाहें तो दोनों को भी ले सकते हैं या फिर एक को भी ले सकते हैं। अभी मैं ऑलराउंडर सेक्शन पर आता हूं, जहां पर मुझे टीम में थॉमसन हंड्रेड परसेंट चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, यॉर्कशायर के सबसे मेन ऑलराउंडर, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स देंगे, मस्ट पिक है, ठीक है। बाकी Matthew Rabbis bowling allrounder, last season bowling इन्होंने अच्छी की थी, आप इनको बैक कर सकते हैं गाइस एज अ बॉलर, कुछ रन्स भी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी नीचे से एड बर्नर्ड है, ठीक ठाक से ऑलराउंडर है, पहले गाइस ये वर्केस्टर शायर के लिए खेला करते थे, ठीक है, मेनली बॉलिंग ऑलराउंडर है। मुझे इस मैच में थोड़ा इनका खेलने का कम चांस लग रहा है, इसलिए मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, बाई चांस खेलते हैं तो डिसेंट पिक रहेंगे, ठीक है। बाकी नीचे से जॉर्ज हिल है, बॉलिंग ऑलराउंडर ही है, लेकिन मुझे इनका भी खेलने का कम चांस लग रहा है, खेलते भी हैं तो मैं उतना नहीं ध्यान दूंगा, वैसे फर्स्ट क्लास मैचेस में काफ़ी अच्छा खेलते हैं। बाकी डोमिनिक बेस बहुत अच्छे ऑफ स्पिनर है, इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैचेस भी खेल चुके हैं, ठीक है, रन्स करना भी जानते हैं, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा रोल इनका बॉलिंग से रहेगा, तो एज ए बॉलर ये कमाल के डिफरेंशियल बन सकते हैं डोमिनिक बेस, आप ध्यान रखिएगा इनका, ठीक है। बाकी ई ब्रुक्स यहाँ पर अभी नहीं खेलेंगे, स्क्वाड में नहीं है, ठीक है। अभी मैं थॉमसन के साथ ही हूँ गाइस। आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहाँ पर मुझे क्रिस वोक्स हंड्रेड परसेंट टीम में चाहिए, जो कि आपको बॉलिंग से तो काम करके देंगे ही, साथ में बैटिंग से भी काम करके देंगे गाइस, ठीक है। और रिसेंट में जो ये मैच खेले थे यहाँ पर अबू धाबी टी टेन खेले थे जहाँ तक मुझे याद है, वहाँ पर काफ़ी अच्छी फॉर्म में थे ये, ठीक है। तो मैं इनको जरूर लूँगा अपनी टीम में।
बाकी गाइस इनके अलावा यहाँ पर हसन अली है पाकिस्तान के फास्ट बॉलर, आप इनको ले सकते हैं, ठीक है, डेथ में भी डाल सकते हैं। आदिल रशीद अवेलेबल नहीं है। डैनी ब्रिग्स अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, विकेटें निकालना जानते हैं, आप इनको ले सकते हैं। जैक लिंटॉन, इनसे भी कमाल के left arm chinaman bowler, genuine wicket taker, game changer pick बन सकते हैं ये, ठीक है। एक और गेम चेंजर बन सकते हैं क्रैग माइल्स, क्रैग मिल्स गाइस, ये डेथ बॉलर हैं यहाँ पर वॉर्किशायर के। लास्ट सीजन बहुत अच्छी बॉलिंग ये कराया करते थे, इस सीजन पता नहीं ये डेथ में डालेंगे नहीं, लेकिन मेनली डालते हैं ये डेथ में और बहुत अच्छी कराते हैं। लास्ट सीजन इन्होंने मुझे बहुत जिताया था। तो ये जो दो प्लेयर हैं गाइस ये गेम चेंजर बन सकते हैं, दोनों पर ध्यान बहुत कम लोगों का है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी हैंडी ब्रुक्स भी खराब प्लेयर नहीं है, खेलते हैं तो ग्रैंड लीग टीम में ट्राइबल रहेंगे। बाकी नीचे से गाइज यहाँ पर आएंगे तो बैन माइक डिसेंट से बॉलर हैं, कुछ रन्स भी कर सकते हैं वैसे तो, लेकिन मैं उतना नहीं इनको सजेस्ट करूंगा। उनसे बेटर गाइस डोमिनिक लेट्स उभरते हुए फास्ट बॉलर हैं, जिनको कुछ ग्रैंड लीग टीम में आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, और ज़्यादा प्लेयर पर आपको नीचे से ध्यान नहीं देना है, ठीक है। मैं अभी के लिए गाइस जिन प्लेयर को बैक कर रहा हूँ उनमें लिंटॉन्ट आते हैं, हसन अली को भी मैं ले रहा हूँ, लेकिन क्रैग मिल्स को भी मुझे लेने का बहुत मन है गाइस। आप इनको प्लीज़ ग्रैंड लीग टीम में जरूर लीजिएगा, इवन स्मॉल लीग में भी रिस्क लेकर लेना हो तो आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं ऑलराउंडर सेक्शन से जो प्लेयर ले रहा हूँ वो है गाइस मैथ्यू रेविस, ठीक है। और उसके अलावा अभी दो प्लेयर और मुझे लेने, सेफ आपके पास एडम लाइथ और यहाँ पर पॉल स्टर्लिंग है। डिफरेंशियल अगर आपको जाना हो गाइस तो डिफरेंशियल आपके पास यहाँ पर डोमिनिक बेस एक अच्छे ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पर सेफ में आदिल, यहाँ पर ब्रिक्स भी है गाइस, आप इनको भी डेफिनेटली ले सकते हैं, और क्रैग मिल्स भी हैं, ठीक है। मैं अभी सेफ जा रहा हूँ, दोनों बैटर्स के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये बन जाता है अभी के लिए यहाँ पर हमारा टीम का प्रीव्यू। सीवीसी की बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो सीवीसी के लिए आपके पास यहाँ पर जॉर्डन थॉम्पसन एक अच्छे ऑप्शन है, ठीक है। इनके अलावा गाइस डेविड मलान एक अच्छे ऑप्शन है, सैम हेन है, शान मसूद है। ये चार प्लेयर मुझे बेस्ट सीवीसी के ऑप्शन लग रहे हैं गाइस। वैसे बेस्टो को भी मैं रिकमेंड करता, लेकिन काफ़ी समय बाद खेल रहे हैं इसलिए मैं उतना नहीं रिकमेंड कर रहा हूँ आपको, ठीक है। और एडम लाइथ भी मुझे उतने कंसिस्टेंट नहीं लगते हैं, इसलिए मैं उनको भी रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। वैसे आप करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं एडम लाइथ को भी। मैं चार इन चारों पर ज़्यादा ध्यान दूंगा और इन्हीं में से अपना सीवीसी करने का ट्राई करूंगा। अगर गाइज आप मुझसे पूछेंगे ना तो मेरे कैप्टन यहाँ पर हैं जॉर्डन थॉम्पसन, ठीक है। और वाइस कैप्टन मैं काफ़ी सोच रहा था डेविड मलान, उसके अलावा गाइज यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो शान मसूद, सैम हेन, इन तीनों में अभी के लिए मैं डेविड मलान के साथ हूँ एज अ वाइस कैप्टन। आपके पास सैम हेन और मसूद भी अच्छे यहाँ पर सीवीसी के ऑप्शन बन सकते हैं, ठीक है। तो ये बन जाता है गाइज अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इवन गाइज यहाँ पर क्रिस वोक्स भी बहुत अच्छे सीवीसी के ऑप्शन है, आप इनका भी ध्यान रखिएगा। ये बन जाता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें सीवीसी के यहाँ पर अगर आपको कुछ भी चेंजेस करना होगा गाइस तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल टीम कॉपी पेस्ट करना रिकमेंड नहीं करूंगा। बाकी फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो वहाँ पर आप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लें।
और गाइज मैं क्वेश्चन भी आपसे पूछ लेता हूँ, पूछना ही मैं भूल गया था। तो गाइज क्वेश्चन आपका सिंपल है कि इस मैच में यहाँ पर सबसे ज़्यादा रन कौन सा प्लेयर बनाएगा, ठीक है। आपको कमेंट सेक्शन में जाना है, वहाँ पर hashtag S K eleven expert use करना है और यहाँ पर लिख देना, यहाँ पर आपको सिंपली टी ओ पी लिखकर यानी कि टॉप सिंपली आपको मोस्ट रन्स लिखना है और उसके बाद आपको लगता है जो कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बने बनाएगा उसका आपको नाम लिख देना है, ठीक है। और जिस प्लेयर का यहाँ पर जिस पांच प्लेयर का सबसे पहले कमेंट आएगा और उनका सही रहेगा उनको फिफ्टी यहाँ पर fifty R S each free का पेटीएम कैश मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग गाइस ज़रूर कमेंट करिएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है कि इस मैच में सबसे ज़्यादा रन कौन सा प्लेयर बनाए बनाएगा, ठीक है। इसका ही आपको आंसर कमेंट सेक्शन में करना है। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो, वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।